हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मैथ्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर आपके लिए स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों, जिस चैप्टर का नाम है chapter number ten, banks and simple interest. तो नॉर्मली आज ये चैप्टर एक नया चैप्टर है। इसके पहले जो हमारा चैप्टर चल रहा था चैप्टर नंबर नाइन, जो कि प्रीवियस लेक्चर में खत्म हुआ था। उम्मीद करता हूं आपने जरूर से वो चैप्टर नंबर नाइन का आखिरी लेक्चर देखा होगा एंड पूरा का पूरा जो चैप्टर नंबर नाइन के वीडियो से वो भी देखा होगा एंड अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आज हम लोग बात करने वाले दोस्तों एक नया चैप्टर है बैंक्स एंड Simple Interest. तो ये जो चैप्टर है दोस्तों, इसमें हम लोग को बेसिक चीजें सीखने मिलेगी, जैसे कि कुछ बैंक्स के रिलेटेड टर्म्स होते हैं कि बैंकिंग में क्या होता है, कैसे होता है, कैसे इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है, ये सभी चीज जो है दोस्तों हम लोग कैलकुलेट करना सीखते हैं। ठीक है, तो बैंकिंग रिलेटेड टर्म्स जितने भी होते हैं वो हो गया, साथ ही में इंटरेस्ट रिलेटेड चीजें हमें यहाँ पे सीखना है। तो इसीलिए ये जो चैप्टर है आपके प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। That's why आपको ये वीडियो ध्यान से देखना है। तो आज हम लोग देखने वाले हमारा पहला लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर वन, जिसमें आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट पढ़ाने वाला हूं। सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट सीखने के बाद हम लोग कुछ एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे ताकि आपको ईच एंड एवरी पॉइंट जो है अच्छे से समझ में आए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप टेक्स्ट बुक में देख सकते हो, आपके पास टेक्स्ट बुक जरूर से होगा दोस्तों। तो टेक्स्ट बुक ओपन करके आप देखोगे मैथ्स का सेवन स्टैंडर्ड की बात करूं, उसमें पेज नंबर सिक्सटी नाइन पे आ जाइए। उस पर पहला जो पेज है आप देखोगे उस पर कुछ थियोरेटिकल पॉइंट्स लिखे हुए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे that is current account. हम लोग बात करेंगे जैसे आप बैंक में जाते हो तो आपके बैंक अकाउंट्स होते हैं। तो generally there are two types of bank account. ठीक है, बैंक अकाउंट दो टाइप के होते हैं। सबसे पहला जो टाइप होता है बैंक अकाउंट का वो होता है करंट अकाउंट। तो करंट अकाउंट मतलब क्या होता है, एक ऐसा अकाउंट होता है जिसमें आप जो मनी होती है आपकी, जो पैसे जो आप डिपॉजिट करते हो या फिर निकालते हो, विड्रॉ जो करते हो, वो बहुत बार कर सकते हो और इसका कोई एक लिमिटेशन नहीं होता है कि आप कितना चाहे आप उसके अंदर पैसा रख सकते हो, कितना चाहे आप पैसा निकाल सकते हो, कितने बार भी डाल सकते हो, कितने बार भी निकाल सकते हो। That is the exact meaning of current account. Current का मतलब क्या होता है, कुछ चीज करंट है यानी कि कुछ रनिंग है, that is mean by current account. तो उसके कुछ लिमिटेशंस नहीं होते। जो बड़े बड़े बिजनेसेस होते हैं, ठीक है, लाइक इंडस्ट्रीज होती हैं, इनके जो मेन अकाउंट्स होते हैं वो करंट अकाउंट्स ही होते हैं। और जैसे कि आपको पता है सैलरी अकाउंट भी जो होता है मेनली वो भी एक करंट अकाउंट ही होता है, मेजोरिटी ऑफ केस में करंट अकाउंट होता है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि करंट अकाउंट क्या होता है। और आप पूरे दिन में या फिर पूरे मंथ में कोई भी लिमिटेशन नहीं होता है, कितने बार भी पैसे डिपॉजिट कर सकते हो, कितने बार भी आप जो पैसे है उसको निकाल सकते हो। तो ये तो हम बात कर लिए दोस्तों करंट अकाउंट की। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं दूसरा टाइप का अकाउंट जिसको हम लोग बोलते हैं सेविंग्स अकाउंट। तो ये जो सेविंग्स अकाउंट है वो क्या होता है, सबसे पहले बात करेंगे सेविंग अकाउंट में। जैसे हमने आपको करंट अकाउंट में बोला कि हम लोग जो है पैसे कितने बार भी डाल सकते हैं, कितने बार भी निकाल सकते हैं, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं होता, करेक्ट है। बट अगर मैं सेविंग अकाउंट की बात करूं, इसमें कुछ लिमिटेशंस होते हैं कि आप दिन में एक बार, मंथ में कुछ ten to five to ten बार, ऐसा होता है, सबका एक लिमिट होता है, तो वो आप कर सकते हो। तो सेविंग अकाउंट जो होता है उसमें आपको इंटरेस्ट मिलता है, करंट अकाउंट में कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है। आप मतलब चाहे दस लाख उसमें रख लो, चाहे आप कितने भी पैसे उसमें रख लो, आपको एक रुपये भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा क्योंकि वो करंट अकाउंट है। लेकिन सेविंग्स अकाउंट में क्या होता है कि आपने let suppose X Y Z amount रखा हुआ है अपने अकाउंट में, तो उसका मंथली या फिर क्वार्टरली या फिर ईयरली जो है वो बेसिस पे आपको जो इंटरेस्ट है वो मिलता रहेगा। That is a basic difference between current account and a saving account. Clear हो गया दोस्तों, ये चीज होगी। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे बैंकिंग रिलेटेड जो टर्म होता है वो होता है डिपॉजिट्स। अब डिपॉजिट्स आप करते हो तो normally there are two types of deposits. बात करें, सबसे पहला होता है, एक और हम बात करेंगे recurring deposit account. Recurring deposit account मतलब एक ऐसा अकाउंट है जिसमें आप हर महीने एक अमाउंट जो है वो डिपॉजिट करोगे, एक सर्टन अमाउंट रहता है, एक्स वाई जेड जो भी अमाउंट रहेगा उसको आपको हर महीने जो है डिपॉजिट करना रहेगा। वो आपका एज ए सेविंग अकाउंट जैसे काम करेगा, लेकिन रिकरिंग है, इसके लिए आपको बार बार उतने ही पैसे आपको भरने पड़ेंगे जो भी आपका टेन्योर रहेगा, जितना भी टाइम पीरियड रहेगा उसमें। तो that is the meaning of recurring deposit account. एक होता है आपका फिक्स डिपॉजिट। फिक्स डिपॉजिट आपने बहुत बार नाम सुना होगा, एफडी बोलते हैं हम लोग नॉर्मली, शॉर्ट लैंग्वेज में अगर बात किया जाए तो एफडी क्या होता है, फिक्स्ड डिपॉजिट होता है जिसमें आप एक सर्टन अमाउंट एक ही बार उठा के बैंक में डिपॉजिट कर देते हो। लेट सपोज फिफ्टी के, हंड्रेड के, जितना भी आपको करना है, एक्स वाई जेड जो अमाउंट होता है वो सीधा सीधा आप उठाओगे एंड उसको क्या करोगे, फिक्स्ड डिपॉजिट करवा दोगे बैंक में जाके। तो होता यह है कि एज आप नॉर्मल सेविंग अकाउंट्स में आप अपने पैसे रख रहे हो तो उसमें जो इंटरेस्ट मिलता है उससे ज्यादा इंटरेस्ट आपको एफडी में मिलता है। इसके लिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अगर उनके पास एक बल्क में पैसा आता है, ज्यादा पैसे आते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, सेविंग अकाउंट में नॉर्मल रखने से अच्छा उसको एफडी करा लो। इससे क्या होता है, इंटरेस्ट जो है ज्यादा मिलेगा और आपका जो अमाउंट है वो सिक्योरली पड़ा रहेगा एक पर्टिकुलर लॉट में। That is the meaning of fixed deposit, ठीक है। और उसका एक टाइम पीरियड होता है, एक मेच्योरिटी पीरियड होता है, एक साल, दो साल, चार साल, जितने सा, साल भी आप टाइम के लिए करवाना चाहते हो आप करवा सकते हो। तो ये होता है, ठीक है। तो ये तो कुछ बेसिक टर्म्स हो गए रिलेटेड टू बैंकिंग। और भी कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है, जैसे कि आपको पता होगा कि एक बहुत जाना माना टर्म है जो कि आप लोग भी करते होंगे ये चीज, जो कि है ATMs, credit and debit cards, ठीक है ना। What do you mean by ATM, ठीक है, एंड क्रेडिट कार्ड्स एंड आपका डेबिट कार्ड। तो अगर हम बात करें जिसको हम लोग एटीएम कार्ड बोलते हैं, ATM card is nothing but आपका डेबिट कार्ड होता है, ठीक है ना। उसमें भी debit card and credit card. Credit card क्या होता है आपको पता ही होगा, कुछ चीज हम लोग को क्रेडिट पे लेना है, अगर कुछ चीज हमारे पास फिलहाल में पैसे नहीं है लेकिन मेरे पास वो क्रेडिट कार्ड है, तो मैं क्या करूंगा, वो क्रेडिट कार्ड से वो चीज खरीद लूंगा, वो पैसे वहां से डिडक्ट हो जाएंगे, जहां जिस भी पर्टिकुलर बैंक का, जिस भी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट का वो क्रेडिट कार्ड रहेगा वहां पे वो उसको पे कर देगा टेम्पररी, लेकिन मंथ एंड में, एक महीने का होता है, कुछ टाइम पीरियड होता है, वो मंथ एंड में हमारे अकाउंट में जब पैसे आएंगे वो ऑटोमेटिकली वहां से डिडक्ट कर लेगा as a credit card payment, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अभी फिलहाल में मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन फिर भी मैं वो चीज़ खरीद सकता हूं अगर मेरे क्रेडिट कार्ड में जो बैलेंस है वो मेंटेन है, या फिर जो अमाउंट हम लोग लेते हैं, हर एक क्रेडिट कार्ड का एक अमाउंट होता है, किसी का बहुत ज़्यादा होता है, किसी का बहुत कम होता है, डिपेंडिंग अपॉन लेवल्स, तो वो मिलता है। डेबिट कार्ड तो सीधा सीधा आपको पता है, दैट इज एटीएम हम लोग जिसको बोलते हैं नॉर्मली ऑटोमेटेड टेलर मशीन, जाके सीधा एटीएम मशीन्स में जाके हम लोग स्वाइप अप करके एंड पैसे निकाल लेते हैं, वो होता है आपका डेबिट कार्ड। तो ये तो आपको बेसिक चीजें पता होगी। और आप लोग में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो बैंकिंग जाते होंगे, बैंक जाते होंगे, बहुत सारे काम जो है regarding ATM, regarding credit cards and regarding all such activities आप लोग हमेशा से करते रहेंगे। तो ये कुछ बेसिक चीजें मुझे खाली बताना था आप लोग को, दैट्स वाई हमारा ये पहला जो वीडियो है उसमें कंसेप्चुअल नॉलेज आपको मैं देने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, और एक चीज आप देखोगे अगले पेज पे तो जो कि आपको नजर आ रहा होगा एक चेकबुक, पासबुक, ठीक है ना। तो चेकबुक की बात तो बाद में करेंगे, लेकिन अभी हम लोग फिलहाल में एक पासबुक की बात करेंगे। जैसे आपको पता है एक बैंक का एक पासबुक मिलता है। पासबुक मतलब क्या होता है, एक तरीके के बुक होते हैं, उसमें पूरा डिटेल्स मेंशन किया हुआ रहता है। आप अपना टेक्स्ट बुक में देखोगे तो ज्यादा बेटर में समझ में आएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे डेट्स लिखे रहते हैं, डेट्स के बाद आपको पर्टिकुलर्स दिखेंगे कि आपने पैसे डाले हैं, कैश डाला है कि चेक से पेमेंट आया है, कि चेक आपने किसी को दिया है, विड्रॉल हुआ है, वो सभी चीज ट्रांजैक्शन जिसको बोलते हैं हम लोग कि पैसे आ रहे हैं या फिर जा रहे हैं, वो सब एक पर्टिकुलर्स में लिख के आ जाएगा। फिर कितने, अगर चेक में डाला होगा तो चेक का नंबर क्या होता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो बाजू में चेक का नंबर लिखा है two three three two zero six nine something लिखा हुआ है, वो नंबर्स वहां पे लेगा। फिर अमाउंट कितना विड्रॉ हुआ है, कितना डिपॉजिट हुआ है, वहां पे सब चीज नजर आएगा। विड्रॉ का कॉलम अलग, डिपॉजिट का कॉलम अलग, और लास्ट में आप देखोगे तो बैलेंस का एक कॉलम मेंटेन रहेगा, कितना आपका बैलेंस अभी फिलहाल में है। तो वो चीज आपको बताता है हमारा पासबुक। तो इससे होता क्या है कि जब भी आप नॉर्मली टैली करने बैठते हो, लेट सपोज आपने एक महीने का हिसाब देखना है कि मुझे मैंने क्या खर्चा किया, कहाँ डिपॉजिट हुआ है, कहाँ विड्रॉल हुआ है, तो ये चीज़ आपको हेल्प करेगा, जिससे आपको आइडेंटिफाई होता है कि हाँ मैंने ये सब चीज़ खर्चा किया है या फिर ये सब चीज़ इतने पैसे हमने डिपॉजिट किए हैं। तो ये एक आइडेंटिफिकेशन पर्पज के लिए होता है और एक तरीके से प्रूफ भी होता है कि हमारे पास एक रिकॉर्ड मेंटेन होना चाहिए कि कितना अमाउंट ऑफ रिडक्शन हो रहा है, कितना अमाउंट ऑफ यहाँ पे क्रेडिट हो रहा है। ये सभी चीज़ बैंक वाले भी एक रिकॉर्ड रखते हैं। That's why passbook is very mandatory and बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो क्लियर है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और दो से तीन चीज मैं बताना चाहूंगा आप लोगों को, जैसे कि अगर हम बात करेंगे जो चैप्टर है हमारा वो है बैंक्स एंड simple interest, यानी कि बैंकिंग रिलेटेड टर्म्स तो हम लोग को आएंगे ही, लेकिन simple interest रिलेटेड टर्म भी आएंगे। तो सबसे पहली बात होता है, अगर मैं बात करूं आपको कि एक समथिंग अमाउंट अगर मैं बैंक में जमा कर रहा हूं, लेट सपोज फाइव थाउजेंड रुपीज है मेरे पास, तो पांच हजार रुपया अगर मैं बैंक में जमा कर रहा हूं तो वो पांच हजार जो, जो रुपया रहेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल। क्या बोलेंगे दोस्तों, प्रिंसिपल बोलेंगे, ठीक है। और वो प्रिंसिपल जो होता है दोस्तों, ठीक है, स्पेलिंग यहाँ पे थोड़ा सा मैंने प्रिंसिपल आपके कॉलेज वाले प्रिंसिपल लिख दिया, पी ए एल होता है प्रिंसिपल, याद रखना, ठीक है। तो प्रिंसिपल यहाँ पे क्या होता है, एक अमाउंट रहता है, एक पैसा होता है जो आप बैंक में डाल रहे हो, ठीक है ना। तो प्रिंसिपल लेट सपोज मेरा फाइव थाउजेंड रुपीज है, ठीक है ना, फाइव थाउजेंड रुपीज हो गया मेरा प्रिंसिपल अमाउंट। और जब मैं बैंक में जमा कर रहा हूं, लेट सपोज मेरे पास एक सेविंग अकाउंट है, मैंने पांच हजार रुपए जमा कर दिए, ठीक है। अब मुझे वो पांच हजार के बदले कुछ इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। तो इंटरेस्ट आपको पता ही है, जिसको हम लोग ब्याज भी बोलते हैं, हिंदी में ब्याज बोल लो, सूद बोलते हैं, बहुत सारे प्रॉफिट एक तरीके से बोल सकते हो, ठीक है ना। तो इंटरेस्ट है, लेट सपोज मुझे इसके बदले इंटरेस्ट मिल गया पांच सौ रुपया, ठीक है। तो टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था कि एक टर्म होता है अमाउंट जिसको बोलते हैं, यानी कि पूरा पैसा, पूरा पैसा यानी कि पूरा अमाउंट, टोटल अमाउंट। तो टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, that is principal plus interest. यानी कि आपको जब फॉर एग्जांपल आपने Bank में कुछ समय के लिए पैसे डाले, ठीक है ना, फाइव थाउजेंड रुपीज डाल दिए, अब बदले में आपको एक महीने में समझ लो पांच सौ रुपया इंटरेस्ट मिल गया, इतना ज्यादा तो नहीं मिलता है, लेकिन अगर बाई चांस आप समझ लो कि आपको पांच हजार के बदले पांच सौ इंटरेस्ट मिल गया, तो टोटल आप जब पैसा निकालोगे तो आपको कितना मिलेगा, ये पांच हजार तो मिलेगा जो आपने डाला था, लेकिन साथ में आपको इंटरेस्ट भी मिल जाएगा जो कि ये पांच सौ रुपया, यानी कि आपको टोटल पैसा मिलेगा पांच हजार पांच सौ रुपया। और इसी प्रकार जो बैंकिंग सिस्टम है वो काम करता है, तभी तो आप बैंक में पैसे रखते हो, नहीं तो आप अपने घर पे क्यों नहीं रखते। और एक तरीके से लीगल भी नहीं है ज्यादा पैसे घर में रखना, ठीक है, रेड वगैरह पड़ गई तो देखा होगा आपने मूवी, तो वो सब अलग बात है दोस्तों, उसके भी कुछ सर्टेन क्राइटेरिया होते हैं, rules and regulation and law होते हैं हर एक चीज के। लेकिन दोस्तों हम बात कर रहे थे यहाँ पे टोटल अमाउंट की। तो एक फॉर्मूला होता है, खाली याद रखने के लिए आपको मैं बता रहा हूं कि प्रिंसिपल जो अमाउंट आपने डिपॉजिट किया, इंटरेस्ट आपको बदले में मिलेगा, टोटल अमाउंट हो जाएगा आपका प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, यानी कि 5000 प्लस 500। ये एग्जांपल है, जस्ट आप कोई भी अमाउंट ले सकते हो, उसके हिसाब से आप कर सकते हो। तो principal plus interest is equal to amount, ये चीज आपको फॉर्मूला याद रखना है, जो कि आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और याद रखने की जरूरत है। और इसी के बेस पे कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो एक एग्जाम्पल मैं आपको सॉल्व करके दिखा रहा हूं एंड बाकी के फ्यूचर में, यानी कि जब अगला लेक्चर लेकर आऊंगा आप लोग के लिए नेक्स्ट वीक में, जब हमारा मैथ्स का लेक्चर होगा, तो हम लोग आगे का आपको सिखाएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक एग्जांपल मैं लेना चाहता हूं, बहुत सारे थियोरेटिकल पॉइंट्स तो मैंने आपको बता दिए, अब वो थियोरेटिकल पॉइंट्स को रियल लाइफ में यूज कैसे करना है, यानी कि एग्जांपल्स में कैसे यूज करना है, वो मैं आपको बताता हूं। तो लेट्स स्टार्ट, ठीक है। तो इसको मैं रफ करता हूं फिलहाल के लिए एंड फिर आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं, ठीक है। तो आप अपने टेक्स्ट बुक में देखोगे एक टॉप पे एग्जांपल लिखा हुआ है, उसको मैं लिख के दिखा रहा हूं यहाँ पे, that is example number one है, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन इस तरह बोला है, अगर मैं पढ़ के दिखाऊं यहाँ पे कि Neha took a loan of fifty thousand rupees at twelve PCPA। अब ये एक नया चीज आया ट्वेल्व पीसीपीए, ये क्या होता है मैं आपको बताऊंगा कि जो नेहा लड़की है उसने एक लोन लिया, कितने लोन लिया, फाइव सॉरी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का लोन लिया, समथिंग बैंक से लिया या फिर किधर और से लिया, चलो ठीक है बैंक से लिया, ठीक है। अब पचास हजार उसने लोन तो लिया, लेकिन उसको इंटरेस्ट भी तो देना पड़ेगा, करेक्ट है, क्योंकि अगर मैं किसी से लोन ले रहा हूं तो सामने वाला बोलेगा कि मैं तेरे को पैसा तो दे दूंगा, लेकिन बदले में मेरे को इंटरेस्ट कितना मिलेगा, होता है जरूर। तो वो इंटरेस्ट का एक मार्जिन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये चीज याद रखना, आर ओ आई, ठीक है, that is rate of interest जो होता है, कितने टक्के पे देना है, ये आपने सुना होगा ना, हिंदी में हम लोग नॉर्मली बोलते हैं, मराठी में बोलते हैं, तो कितने टक्के में ब्याज मिलेगा मुझे, कितना टक्का इंटरेस्ट मिलेगा, ये सब चीज जो होता है उसको बोलते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये चीज याद रखना। तो यहां पे मैं आपको थोड़ा सा गिवन लिख के दिखाता हूं क्या क्या दिया हुआ है। सबसे पहले जो नेहा है उसने क्या किया यहाँ पे कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज लोन लिया, यानी कि जो प्रिंसिपल अमाउंट है पी, पी हम लोग प्रिंसिपल बोलते हैं, टोटल पैसा कितना है, टोटल अमाउंट नहीं, दैट इज आपने कितना लिया या फिर दिया, दैट इज पी, मैंने आपको सिखाया था अभी। तो पी कितना लिया उसने, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज लिया नेहा ने, ठीक है ना, ये रुपीज लिया, आर एस लिख देता हूं। फिर उसमें एक और चीज बोल दिया कि रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा इसमें, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, बारह टक्के का, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये चीज ध्यान में रखना, रेट ऑफ इंटरेस्ट, और इसको हम लोग लिखते हैं आर से, ठीक है ना, rate of interest that is R is equal to twenty percent, ठीक है, बीस परसेंट नहीं सॉरी बारह परसेंट दिया मैंने, ट्वेल्व ट्वेंटी लिख दिया गलती से, ट्वेल्व परसेंट दिया हुआ है, बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट बोला है यहाँ पे क्वेश्चन में, ठीक है, तो ताकि वो जो टू व्हीलर है वो खरीद सके, मतलब जो नया लड़की है उसने पचास हजार लोन लिया ताकि वो अपना टू व्हीलर्स जो भी बाइक है, स्कूटी है, जो भी वो खरीद सके, बदले में लेकिन ट्वेल्व परसेंट उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो क्वेश्चन ये पूछा है what amount will she return to the bank at the end of one year, मतलब एक साल के बाद जो उसने पचास हजार लोन लिया था तो बदले में उसको कितना देना पड़ेगा बैंक को, ऑब्वियसली थोड़ा ज्यादा देना पड़ेगा क्योंकि इंटरेस्ट प्लस करके देना पड़ेगा। तो स्टार्ट करते हैं, इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, यानी कि हमें क्या निकालना है दोस्तों, अमाउंट निकालना है, ठीक है, अमाउंट निकालना है, amount is equal to question mark, correct है। जो टेन्योर है, टेन्योर मतलब कितने साल के लिए है, एक ही साल के लिए, तो उसको एन बोलते हैं, नंबर ऑफ ईयर्स बोल सकते हो आप लोग। तो n is equal to one दिया है खाली, ये चीज ध्यान में रखना, ओके। बट ये एन का जो है यूज होता नहीं है, मैं आपको बताऊंगा, सिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहली बात यह समझने की जरूरत है कि हम लोग को यह चीज मानना पड़ेगा कि जो भी उसका इंटरेस्ट होगा, ये तो रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात हो गई, लेकिन इंटरेस्ट का अमाउंट आपको पता है क्या? नहीं पता है। तो हम लोग एक चीज कंसिडरेशन करेंगे कि let the interest, let the interest is equal to x. मैंने क्या मान लिया कि जो भी इंटरेस्ट होगा वो एक्स होगा, क्योंकि मुझे पता तो है नहीं क्योंकि इंटरेस्ट कितना है। मेरे को पता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बारह परसेंट है, लेकिन एग्जैक्ट में अमाउंट कितना देना पड़ेगा इंटरेस्ट का वो मुझे पता नहीं है, तो मैंने मान लिया एक्स। तो एक्स मेरा इंटरेस्ट हो गया। अभी एक्स कितना देना पड़ेगा? ट्वेल्व परसेंट देना पड़ेगा, लेकिन कितने में से देना पड़ेगा? फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि जो भी इंटरेस्ट लगेगा उसको हम लोग फिफ्टी थाउजेंड में से देंगे ना, तो डिवाइड बाय फिफ्टी थाउजेंड, ये चीज याद रखना, that is interest upon principal, ये फॉर्मूला हो जाता है एक। आपको हमेशा इंटरेस्ट ऊपर और नीचे प्रिंसिपल वो लिख देना है, तो आई अपॉन पी लिख दिया आपने, इंटरेस्ट अपॉन प्रिंसिपल। ये चीज ध्यान में रखना है कि एक्स अपॉन फिफ्टी थाउजेंड, मतलब एक्स आपको इंटरेस्ट देना है, लेकिन कितने में से देना है? पचास हजार में से इंटरेस्ट देना है, पचास हजार का इंटरेस्ट बनेगा ना, ठीक है। और कितना परसेंट है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट? ट्वेल्व परसेंट है, तो ट्वेल्व परसेंट को हम लोग कैसे लिखते हैं? ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड। हमेशा याद रखना, मैंने आपको बताया भी है कि कभी भी कुछ परसेंटेज वाला चीज आता है तो उसको डिवाइड बाय हंड्रेड लिखते हैं, तो ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड हो गया। अब यहां से हम लोग एक्स निकाल सकते हैं, करेक्ट है, निकाल लो। X will be equal to, यहाँ पे एक लाइन खींच देता हूं यहाँ पे, तो x will be equal to क्या हो जाएगा आप देख लो, x is equal to twelve multiply by fifty thousand divide by hundred हो जाएगा, ठीक है। दो जीरो यहाँ पे, दो zero cancel, five hundred multiply by sixty, sorry twelve is six thousand हो जाएगा, करेक्ट है। तो x हमारा आ गया, यानी कि इंटरेस्ट जो आ गया वो कितना आ गया, छह हजार रुपया आ गया, ठीक है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे x is equal to six thousand rupees, ये एक चीज मिल गया। अब x मेरा क्या है, मैंने माना था इंटरेस्ट आ गया, तो मेरा इंटरेस्ट जो आ गया दोस्तों, इंटरेस्ट जो आ गया I N T E R E S T, interest जो आ गया वो छह हजार रुपया आ गया, मैंने लिख दिया यहाँ पे इंटरेस्ट इज इक्वल टू छह हजार रुपया। लेकिन हमें निकालना क्या है दोस्तों, क्वेश्चन में पूछा क्या है, हमें अमाउंट निकालने बोला है, amount is equal to question mark है, करेक्ट है। तो मतलब मुझे अमाउंट निकालना है, तो मैंने एक फॉर्मूला अभी अभी आपको सिखाया था दोस्तों, इसके पहले जो थियोरेटिकल पॉइंट्स पढ़ा रहा था कि amount is equal to principal plus interest, ठीक है। तो amount is equal to principal के लिए पी लिख रहा हूं यहाँ पे, प्लस इंटरेस्ट के लिए आई लिख रहा हूं, आप पूरा पूरा भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मुझे पता है प्रिंसिपल कितना लिया हमने, फिफ्टी थाउजेंड लिया था प्रिंसिपल लड़की ने, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड, और इंटरेस्ट कितना आ गया छह हजार, मतलब टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, amount will be equal to पचास हजार प्लस छह हजार कितना हो जाएगा दोस्तों, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज। यानी कि वो लड़की ने बैंक से एक साल के लिए पचास हजार रुपए लिया ताकि वो स्कूटी अपना खरीद सके। अब उसको इंटरेस्ट भी बारह परसेंट देना पड़ेगा, तो उसको बदले में एक साल के बाद कितना देना पड़ेगा, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड देना पड़ेगा, यानी कि छह हजार रुपए ज्यादा देना पड़ेगा। क्यों देना पड़ा, क्योंकि उसके ऊपर उसको इंटरेस्ट लगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है और ऐसे एग्जाम्पल एग्जाम में आपको पूछेंगे ना तो आप चुटकी बजाते ही सॉल्व करोगे, इतनी मेरी गारंटी है। ट्रस्ट मी दोस्तों, बहुत ईजी जा रहे हैं हम लोग और उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये चीज हंड्रेड परसेंट क्लियर भी हो गया होगा। ऐसे टाइप के एग्जाम्पल्स आगे हम लोग और करेंगे, लेकिन आज के लिए इतना ही, क्योंकि आज हम लोग को सिर्फ थ्योरेटिकल कंसेप्ट पढ़ाना था और मैंने तो आपको एक एग्जांपल भी करा दिया। तो आने वाला जो लेक्चर है उसका इंतजार करना आपको बस फटाफट से, ताकि हम लोग और भी इंटरेस्टिंग ऐसे ही एग्जांपल्स लेकर आए, इंटरेस्ट के रिलेटेड, अमाउंट के रिलेटेड और प्रिंसिपल, बहुत सारे इसके ऊपर लेके आएंगे एग्जाम्पल। तो आपको बस हमारे अगले लेक्चर का वेट करना है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये एग्जाम्पल एंड जो भी कंसेप्ट मैंने बैंकिंग के रिलेटेड पढ़ाया है आप लोग को, ये आप लोग को अच्छे से हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। तो पहला लेक्चर हमारा नया चैप्टर का simple and sorry bank and simple interest, जो पहला टेंथ चैप्टर है हमारा, उसका पहला लेक्चर उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, चैप्टर स्टार्ट किया है जो हमने नया वो पसंद आ रहा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो एंड बता दो कि एक नया चैप्टर सर लेकर आ गए हैं जो कि बहुत ही मजेदार है, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है, फटाफट से हमारे इस चैनल को भी Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.